दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Rabindranath Tagore का एक बहुत ही फेमस ड्रामा Chandalika. दोस्तों, ये ड्रामा जो है 1938 में पब्लिश हुआ था। ये एक बुद्धिस्ट कहानी पर बेस्ड ड्रामा है, काफ़ी फेमस है दोस्तों। I hope आपकी I hope आप सबको इसकी स्टोरी बहुत पसंद आएगी दोस्तों। शुरू करते हैं।
अब वैसे दोस्तों ये एक डांस ड्रामा है, तो डांस ड्रामा है तो डांस देखने में ज़्यादा मज़ा आएगा बजाय कि प्लॉट सुनने की, लेकिन जितना हो सके उतना अच्छे से इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। एक तुच्छ सा प्रयास है। शुरू करते हैं। प्रकृति, ओ प्रकृति कहाँ गई? कितना परेशान करती है लड़की, घर में कहीं नहीं मिल रही। इधर उमा, यहाँ। कहाँ? यहाँ कुएं के पास। अरे अब क्या करेगी तू? धूप इतनी तप चुकी है, गांव की सारी लड़कियां घड़े भरकर चली गई है, कौए भी इस गर्मी से परेशान है, और तू यहाँ बैठी क्या कर रही है? पुराणों में जैसे उमा ने तपती धूप में पश्चाताप किया था, क्या वैसे ही कर रही है? हाँ माँ, वही कर रही हूँ। हे भगवान, लेकिन किसके लिए? उसी के लिए जिसने मुझे पुकारा है। किसने? कौन सी पुकार? मेरे दिल में अभी भी वो आवाज़ गूंज रही है, मुझे पानी दो, मुझे पानी दो। किसने कहा तुझे ये? क्या वो हमारी कास्ट का था? नहीं, वो हम जैसा ही था। तो मतलब तूने अपनी जात उससे छुपाई। क्या तूने उसको बता दिया तू एक चंडालिनी है? हाँ, मैंने उसको बताया, लेकिन उसने कहा ये सच नहीं है। उसने इस बात का रीज़न भी दिया और कहा कि खुद की इंसल्ट मत करो। तेरे मुंह से कहाँ से ये बातें निकल रही है मुझे समझ नहीं आ रहा। क्या तू सब कुछ भूल गई? नहीं माँ, ये तो मेरे नए जन्म की कहानी है। चल अब बहुत मजाक हो गया, नया जन्म। अब प्रकृति बताती है कि कल दोपहर जब महल का घंटा बजा तो उस वक्त उस वक्त माँ मैं बछड़े को नहला रही थी। तभी एक बुद्धिस्ट मॉन्क मेरे पास आकर पानी मांगने लगा। उसने पीले कपड़े पहन रखे थे। तो मुझे उसकी ये बात सुनकर बड़ा झटका सा लगा। मैं कांपने लगी, अपना सर उनके पैरों में रख दिया, लेकिन उनको छुआ बिल्कुल नहीं। और मैंने कहा मैं चंडालिनी हूँ और इस कुएं का पानी साफ नहीं है। तो उस मॉन्क ने मुझसे कहा कि मैं भी एक इंसान हूँ, वैसे ही तुम भी एक इंसान हो। ये अगर पानी पीने लायक है और मेरी प्यास बुझा सकता है तो इससे ज़्यादा कुछ और नहीं चाहिए। मैंने अपनी ज़िंदगी में पहली बार ऐसे वर्ड सुने थे। उन हाथों में मैंने पानी डाला, उन हाथों में जिनके पैरों की धूल तक को मैं छू नहीं सकती, इतनी हिम्मत मैं नहीं कर सकती। अरे बेवकूफ़ लड़की, तू इतनी लापरवाह कैसे हो सकती है? तुझे नहीं पता इस पागलपन की तुझे क्या कीमत चुकानी पड़ेगी। क्या तू भूल गई कि तू किस जाति में पैदा हुई है? माँ, उन्होंने मुझसे एक ही बार पानी मांगा और मैंने उन्हें पीने के लिए हाथ में पानी दिया थोड़ा सा। उस थोड़े से पानी में मेरी जाति धुलकर साफ हो गई। तू इतनी अजीब बातें क्यों कर रही है? क्या तेरी जुबान पर उन्होंने कोई जादू कर दिया है? तुझे पता है तू क्या बोल रही है? माँ, क्या पूरे गांव में कहीं और पानी नहीं था? क्या सारे कुओं का पानी खत्म हो गया था जो वो सब छोड़कर वो यहाँ पानी पीने आए? ये मेरा नया जन्म है। उन्होंने मुझे ये ऑनर दिया कि मैं उनकी प्यास बुझा सकूं। जानकी ने भी वनवास के दिनों में ऐसे पानी से स्नान किया था माँ, जो एक चंडाल ने निकाला था। मेरे दिल और दिमाग में वो वर्ड्स गूंज रहे हैं, मुझे पानी पिलाओ, मुझे पानी पिलाओ। मुझे समझ नहीं आता इस लड़की का क्या करूं, मुझे नहीं समझ में आती ये सब बातें।
इतने दिनों में माँ तुम मुझे नहीं समझ पाई, जितना वो मांग समझ गया। दिन के समय जब लड़कियाँ खड़े भरकर यहाँ से चली जाती है तो मैं यहाँ बैठ जाती हूँ। किसका इंतज़ार करती है तू यहाँ? किसी के आने का। पागल लड़की कौन आएगा यहाँ? वही एक माँ, वही एक। मैं कुछ नहीं बोल सकती तुझे इन बातों के लिए। मुझे लगता है तुझे होश ही नहीं है। तो खुल के बता तुझे चाहिए क्या? मैं उन्हें चाहती हूँ जिन्होंने मुझे इतनी बड़ी सच्चाई बताई। मैं उन्हें सर्व करना चाहती हूँ। मैं फिर तुझे वार्निंग दे रही हूँ कि इनकी बातें सिर्फ़ सुनने में अच्छी लगती है। अपनी हद से बाहर मत निकल। अपनी माँ की ये बातें सुनकर वो गाना गाने लगती है। फिर उसकी माँ कहती है कि बेटा, अब मैं तुझे समझने लगी हूँ धीरे धीरे आखिर तू भी एक औरत है। तुझे याद है जब राजा का बेटा तेरे पास यहाँ इस कुएँ के पास आया था, तब भी तेरे पास एक मौका था। तुझे याद है? हाँ याद है माँ। तब तू राजा के महल क्यों नहीं गई? उसने तो तेरी खूबसूरती के आगे सब कुछ भुला दिया था। हाँ ये सच है, वो सब कुछ भूल गया था। शायद ये भी कि मैं भी एक इंसान हूँ। वो जानवरों का शिकार करने गया था, जिनको खूबसूरत समझकर वो सोने की चेन्स में बांधना चाहता था। कम से कम उसने तेरी खूबसूरती तो देखी, चाहे शिकार की तरह ही सही, लेकिन उस मॉन्क ने तो वो भी नहीं देखी। क्या उसने तेरी अंदर की औरत देखी? तुम नहीं समझोगी माँ, वो ही एक इंसान था जिसने मुझे पहचाना। यही बहुत बड़ी बात है। मैं उनके पैरों में अपनी ज़िंदगी रख दूँगी। इससे लोग बातें करें तो करें, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अरे तुम इतनी एक्साइटेड क्यों हो रही हो बेटी? तुम एक गुलाम की तरह पैदा हुई हो, ये तो लिखा हुआ है, कोई इसमें क्या कर सकता है? छी माँ, क्या बोल रही हो? खुद को ह्यूमिलिएट क्यों करती हो? मैं तो चंडाल नहीं हूँ, पता नहीं तुमको कैसे समझाऊं। ठीक है तो अब मैं खुद उनके पास जाकर उसके पैरों को धोऊँगी और कहूँगी कि आप मेरे घर आए। आप सबसे खाना लेते हैं, हमारे घर आकर कम से कम थोड़ा पानी तो ले लीजिए। नहीं माँ, नहीं, मैं उन्हें ऐसे नहीं बुलाना चाहती, बल्कि मैं उनको दिल से पुकारूँगी। लेकिन तेरी इन सब बातों का क्या फ़ायदा? लेकिन प्रकृति बोले जा रही थी, वो खुद आएँगे, वो खुद आएँगे। तुमको तो जादू आता है ना माँ, कोई जादू कर दो माँ। क्या बोल रही है पागल लड़की, कोई लिमिट्स है या नहीं? क्यों आग से खेल रही है? वो मॉन्क कोई ऑर्डिनरी आदमी नहीं है। तूने राजा के बेटे पर भी जादू किया होगा। मुझे राजा से डर नहीं लगता। ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेंगे? सूली पर चढ़ा देंगे, लेकिन ये मॉन्क ऐसा कुछ नहीं करते। मुझे और किसी बात से डर नहीं लगता सिवाय इस बात के कि मैं कहीं फिर से उसी दलदल में ना डूब जाऊँ जहाँ से मैं आई हूँ अभी अभी। ये तो मौत से भी ख़राब होगा। तुम्हें उन्हें यहाँ लाना ही होगा माँ। मैं इस तरह से बोल रही हूँ, कोई तो बात होगी ना, सोचो। अच्छा मान ले अगर मैं उन्हें तेरे पास ले आई तो क्या तू तैयार है इसकी कीमत चुकाने के लिए? कुछ नहीं बचेगा तेरे पास। सही बोल रही हो, कुछ नहीं बचेगा। इस पुरानी ज़िंदगी का सब कुछ नया होगा। मेरे दिमाग भी बार बार यही कह रहा है, मैं उन्हें सब कुछ दे दूँगी। क्या तुझे धर्म की भी इज़्ज़त नहीं है? मैं बस उनकी इज़्ज़त कर रही हूँ जो मेरी इज़्ज़त करता है। धर्म अगर इंसल्ट करता है तो वो झूठा धर्म है। लोग तो अंधा बनाने वाले धर्म के पीछे भाग रहे हैं। उस दिन से कुछ तो ऐसा है जो मुझे ये सब करने के लिए रोकता है। तुम मंत्र पढ़ो माँ, और बात मत करो। उस मॉन्क को बुलाओ। मैं उन्हें ऑनर दूँगी जो कोई और नहीं दे सकता। तुझे कर्स लगेगा। अरे सारी ज़िंदगी मुझ पर ये कर्स ही तो थी। अब तो बाहर आई हूँ। अब कुछ और नहीं। अब मैं और नहीं सुनूँगी। शुरू कर मंत्रों को, बुलाओ उसे। ठीक है तो नाम बता उसका। आनंद।
आनंद, भगवान बुद्ध का शिष्य? हाँ वो ही। ओ my God, ये गलत है, तेरे कहने पर ही मैं ऐसा कर रही हूँ। क्या गलत है माँ? जो सबको अपने पास लाता है, मैं तो उसे अपने पास ला रही हूँ। लेकिन वो अपनी शक्तियों से लोगों को अपने पास लाते हैं, हम तो जादू से कर रहे हैं जो कि गलत है। अब उसकी माँ डरते डरते आनंद को अपने पास बुलाती है। वो उसे फिर समझाती है कि तू ज़्यादा ही डेयरिंग हो रही है। और फिर प्रकृति अपनी हवाई बातें करने लगती है। वो कहती है कि पढ़ो अपने मंत्र। तभी उसकी माँ चिल्लाकर बोलती है कि प्रकृति देख, वो आदमी पीले कपड़ों में वहाँ जा रहा है, वो बहुत सारे लोग, हाँ मुझे दिख रहे हैं माँ, वो कोई मंत्र गाते हुए जा रहे थे। देखो माँ, वो आगे ही आगे जा रहे हैं, सब में आगे ही आगे। लेकिन उन्होंने अपना सर तक नहीं घुमाया एक बार भी। एक बार फिर से वो कह सकते थे कि मुझे पानी दो यहाँ आकर। तभी वो ज़मीन पर अपना सर रख लेती है। उसकी माँ उसको बोलती है कि बेटी भूल जाओ, वो जाते हैं तो जाने दो उन्हें। जो चीज़ें थोड़े समय के लिए होती है वो ख़त्म हो जाए तो बेहतर है। अब प्रकृति को बुरा सा लगने लगा, उसे ये ज़िंदगी बोझ सी लगने लगी, तो उसकी माँ उसे दिलासा देती है। अब उसकी माँ से नहीं देखा जाता कि उसकी बेटी की ये हालत हो रही है, तो वो बोलती है कि उठ, आ मेरे पास, मैं उसे अपने मंत्रों से बुलाती हूँ, मैं तोड़ूंगी उसका घमंड। जो वो कहता है कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, वो खुद यहाँ आकर कहेगा कि मैं चाहता हूँ। माँ, तुम्हारे मंत्र तो उनके मंत्रों से बहुत पुराने हैं, उनके मंत्र तो कल के मंत्र हैं, उन्हें हारना ही होगा। वो लोग आखिर जा कहाँ रहे हैं? बस जा रहे हैं, पता नहीं कहाँ। तो वो तो बहुत दूर जा रहे हैं, उनको वापस कैसे लाऊं? वो कहीं भी जा रहे हैं माँ, उन्हें वापस लाओ। उसने मुझ पर कोई दया नहीं दिखाई, मैं भी नहीं दिखाऊंगी। तुम अपने मंत्रों से उसके दिमाग को जकड़ लो, कहीं भी वो जाए मुझसे बच ना पाए। फिक्र मत कर, ये शीशा ले, ये मिरर ले और डांस कर, उसका रिफ्लेक्शन इस शीशे में बनेगा, वो देख आगे आगे क्या होता है। जादू काम करेगा माँ, देख बादल इकट्ठे हो रहे हैं। अब ये अपनी बेटी को फिर से वार्निंग देने लगी कि इसमें जान भी जा सकती है, लेकिन वो बोलती है कि अच्छा सोचो माँ, तुम्हें किसका डर, मुझे सब कुछ साफ नजर आ रहा है माँ। अब पंद्रह दिन गुजर गए ये सब मंत्र चलते चलते। प्रकृति बोलती है कि मैं शीशे में उनकी अग्नि अब नहीं देख सकती, इन मंत्रों को रोक दो। लेकिन फिर वो खुद ही बोलती है कि चलने दो, वो बस पहुंचने वाले हैं। उनके यहाँ आने पर मैं उनके लिए लैंप जलाऊंगी, ये करूंगी वो करूंगी, उनको बहुत तकलीफ हो रही है यहाँ पर आने में। फिर बीच में एक गाना आता है तो उसकी माँ बोलती है कि वो अभी बहुत दूर है, लेकिन ये बोलती है कि ज़्यादा दूर नहीं है, पंद्रह दिन गुजर गए, सात दिन और सही। भी अपनी माँ को बताती है कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करता हुआ वो मॉन्क यहाँ पर आ रहा है। तो उसकी माँ उसे बोलती है कि मुझसे अब नहीं होगा, मेरी बॉडी में अब जान नहीं है। लेकिन वो बोलती है कि माँ तुमसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि अपनी पूरी जान लगा दो, क्योंकि आज अगर ये चला गया ना तो कभी मैं इसे नहीं पा पाऊँगी, पूरी जान लगा दो माँ। फिर ये दोनों माँ बेटी फिर से अपना जादू शुरू करते हैं।
अब इस टाइम पर ये सब जादू करते हुए इसकी माँ इससे बार बार पूछती है कि मिरर देख कितना और कितना और। लेकिन अपनी माँ के इतना कहने पर भी वो मिरर नहीं देखती। उसकी माँ बोलती है, लगता है मेरा टाइम आ गया है, बस माँ वो पहुँचने वाला है। लेकिन उसकी माँ बोलती है, मुझ पर तो दया कर। और एंड में वो शीशे में देखती है और अपनी माँ को रुकने को बोलती है। आनंद इनके घर के दरवाजे के बाहर खड़ा होता है, बहुत बुरी हालत में, बहुत ही बुरी हालत में। उसका सिर झुका हुआ होता है और वो भगवान बुद्ध से प्रे करता है कि उसको इस जादू से फ्री करे। इसके बाद इस नाटक का एंड कुछ ऐसे होता है दोस्तों, प्रकृति की माँ आनंद के पैरों में ही दम तोड़ देती है। प्रकृति को भी ये बात समझ में आ जाती है एंड में कि प्यार करने का ये मतलब नहीं है कि किसी को पाना ही है, बल्कि उसे जाने देना चाहिए जहाँ वो जाना चाहता है।